कॉंप्लेक्स नंबर बिसिकली रियल लंबर्स की एक्स्टेंश की इसे आगे की कंसेप्ट नाँ चलिए जबसे बहले रियल नंबर्स क्या होता है आपको पूसब बताऊना चाहिए तो रियल लंबर्स हमारे पास कॉंबिनेशन होता है रेशनल और इर्रेशनल नंबर्स का जिसमें रेशनल और इर्रेशनल नंबर्स दोनों होता है तो अगर हम बात करें इर्रैशनल लंबर या रैशनल लंबर साथ इस इसके लिग आपको पहले इन टीजर्स क्या होता है वह पता हूरे बाया जिसमें आपके पोसिटिव बले बात बात इस ली नाच्पाट करें जो नंबर 1 2 3 अको इस सवंग इसले इसी में अगर हम 0 आड़ कर दो इनका नेगेटिव भी आड़ कर दो 1,2, पॉजिटिव नंबर्स, नेगेटिव नंबर्स और 0 इनको मिला के हमारे क्या बनते इंटीजर्स अब इंटीजर्स की हेल्प से अगर हम किसी नंबर को PY Q की फर्म में लिख सकते हैं जहां के P और Q दोनों इंटीजर्स हैं और Q not equal to 0 है इंटीजर्स का सिंपल है Z, इंटीजर्स से बिलांग करे P और Q, Q आपका 0 की इक्वल ना पर एग्जामपल इस तक हमने पड़ा हुआ है अब क्या होता है कि कई पर हम इस टाइप की इक्वेशन को सौल करते हैं इस साढ़ 2 मृम नेत मिजल नगल पर इसे इस साढ़ नहीं नहीं का को इस को ह recursosब करते हुए सपोसिस साढ़ ईजाएंगे अज्वाइं हैं यहां स से यहां से यह अन्डरू अच्का स्का स्क्राइअग संपल मैंस फर्टियं अभंड इसका स्क्राइग डीक और नहीं में नहीं पड़ा, it means real number में solvable नहीं है, इसको real number में हम solve नहीं पड़ से, तो जो हमारे mathematician आइलर थे, इन्होंने क्या किया, इसको नया symbol दे दिया आयोटा, आयोटा क्या था, आपके पास under root minus 1, यहां से कुछ value है, जो आपको याद रखने है, जिसकि अगर हम आयोटा, तो हमार से multiply है करतें, दोनों गराब, minus आयोटा, इन आयोटा की पार-4 करेंगे तो सकेर कर्दीजिए, minus 1 का again, माइनस सकेर शार, यह थाहर वेल्यूस का ही सिर्फ यूस करके आप आयोटा की कोई भी पावर की निकाल सकते हैं तो इपके पास की आपके पास paper में पूछा जा सकता है आयोटा की power निकालने के बारे में, यगर कोई कहें आयोटा की पावर 129 निकाल, आयोटा की कोई भी पावर निकालने के लिए कहें, चार तक आप आणसर याद है, तो एक काम करना 4 से इस नंबर को पहले डिवाइड दो, 4 3s are 12, 4 2s are 8 and 1 रिमेंड, अब हमें पतम किसी यह नंबर को डिव प्लस रिमेंडर लिख सकते हैं, सेम नंबर आएगा, 128 प्लस 1, 129, यहाँ पे हम फोर्स डिवाइड करने के बार, जो इस इस से रिप्लेस कर देंगे, जो हमारा डिवाइड करने पे आया है, अब क्या होगा, यहाँ पे हम एक आइडेंटिटी लगाएंगे, हमने पड़ा ह वह आए की पावर M plus N is equal to A की पावर M into A की पावर N, बेस सेम हो, प्रोडक्ट में पावर क्या हो जाती, एड हो जो हमें, यहाँ पे पावर एड हो रहें इनको माला अलग लिख सकते हैं, आयोटा की पावर 4 into 32, और आयोटा की पावर 1 को अलग लिख रिए, आयोटा की जो आंसर देख सकते हैं हमारा आंसर आए इसलिए हमने 4 से डिवाइड किया जब भी हम 4 से डिवाइड करेंगे तो 4 multiply something आएगा प्लस जो भी बचेगा वो 4 से कमी बचेगा जो कि हम 4 से डिवाइड करें तो यहां पर जो भी आएगा वो आयोटा की power में आंसर जाने वर जो के माग बाकी क्या जगा पावर फोर गर को वजाती आपको आपको माइनस अंसर आपको क्विमा यहीं बर्ति अगर एक्जाम में आपसे आयोटा की कोई भी पावर निकानने के लिए लिए इंपॉर्टेंट है वन मार्क में भी आ सकता है और आयोटा की एनी पावर आपको आने जाएंगे इसके बाद यह तो होगे इमेजनरी नमबर अमने इंटर्ड्यूस कर दे आयोटा एक नया नमब इट मिज अगर अंडर्वूर्ट माइनस वन आयोटा है तो हमारे पास रिए। numbers के लावा और भी numbers हैं जो आयोटा की help से बनेंगे ऐसे numbers जो real numbers से आगे चल रहे हैं complex numbers यह बारे में बढ़ेंगे complex numbers क्या होता है complex number में आप दो real numbers का combination कर रहे हो आयोटा के साथ मतलब ऐसे number जो a plus आयोटा b की form के हो जहांपे a और b दोनों ही आपके क्या है real numbers है यहाँ पर कोई भी real number रखे like 4 by 3 real number है यह बी कोई नमबर ले सकते हैं आप बी को 0 ले सकते हैं क्योंकि real number में 0 भी आता है अगर हमने बी को 0 ले लिया एक कुछ भी हो 3 प्लस आयोटा 0 सपोज 3 आगया तो real number तो सारे आई रहे हैं इसके अंदर a को 0 ले लिया अगर हमने बी को कुछ भी ले लो सपोज 2 इमेजनरी वाले भी आरे 2 इंटू आयोटा चीक है तो real number भी है इमेजनरी वाले उनका combination आरे एक तरीके से अगर हमने इसको number लाइन पर बनाना हो तो कुछ इस तरीके से हम बना सकते हैं सपोज यह real axis ले लो जहांपे जहांपे ए वाली सारी values आएंगी यह imaginary axis ले लो जहांपे पी आयोटा वाली सारी values आएंगी सपोज आपको ड्रोह करना है 3 plus 2 आयोटा तो 3 distance लेना है आपको X एकसीस की तरफ 1 2 3 0-1-2-3 और जो आयोटा वाला distance हो यहाँ पर लेना है अयोटा 2 आयोटा 3 आयोटा यह नीचे- आयोटा- आयोटा-2 आयोटा अब हम आपने द्रोह करना है 3 और 2 आयोटा जहां का इनकी इंटरसेक्शन हो रहे है वो नमबर क्या हो गया three plus two one इस तरिके सी आप कोई भी नमबर any complex number आप इस प्लेण में ड्राइख कर सकते हैं इस प्लेण कोäg बोलते हैं आरगन प्लेण कोई भी number आप इस प्लेण के अंदर द्रोग कर सकते हैं तो यहां से जो complex numbers हैं इसमें जो हमने a प्लस आयोटा बी लिखा है इसमें सिंगल नमबर z से रिपर्जेंट करेंगे complex number में जो complex number z है उसका real part क्या हो गया a इसको बोलेंगे real part of z और b को क्या बोलेंगे imaginary part of z इमेजनरी part of z जो आयोटा के साथ है वो imaginary part of z और जो बीना आयोटा क्या हो क्या आजाएगा real part of z यहां से हम दो complex number को आपस में equal कब गाएंगे अगर मुझे ही कहना है z1 is equal to z2 एक complex number a1 प्लस आयोटा b1 एक complex number a2 प्लस आयोटा b2 तो दो complex number आपस में equal कब होंगे जब तो real part real के equal हो और imaginary part imaginary के equal हो जब भी आपके पास ऐसी situation आये कि left-hand side is equal to right-hand side और दो नगा प्लेक्स number है तुमको compare कर देना real को real के equal बगदेना imaginary को image हरी के equal ऐसे question करेंगे हो मांगे अब रियल नंबर में addition करते हैं माइनस 5 प्लस 3 आपको पता है माइनस 2 सीधा add हो जाता है तो complex numbers में कैसे addition, subtraction, multiplication, or division करेंगे वह हम देखेंगे सबोस मैंने दो complex number लिए यहां देखते है multiplication, addition, division, subtraction की बारे में एक ऐसे करेंगे देखेंगे addition of complex number suppose मैंने complex number ले लिया a1 plus i8 b1 और दूसरा complex number ले लिया a2 plus i8 b2 मुझे इसको add करना है a1 plus i8 b1 में add करेंगे a2 plus i8 b2 तो करेंगे क्या real वाले में real add हो जाएगा और imaginary वाला है उसको एक साथ ले लो i8 b1 plus i8 b2 यहां से answer आगे a1 plus a2, i8 common आ जाएगा b1 plus b2 it means real में real वाला add हो गया है और imaginary वाले में imaginary वाला add हुआ है जिसमें आयोटा भाना है तो एक नया complex number बन जाएगा a plus i8 b की ही form का तो this is also complex number तो addition of complex number के लिए आपको सिफ real को real में add करना है और imaginary को imaginary में add करना है ऐसे subtraction of complex number पर अगर हम चले तो subtraction के लिए भी आपका क्या होगा यहां पर बस minus आ जाएगा बीच में यहां minus आएगा जाएगा इसी तरीके से a1 minus a2 और यहां आयोटा b1 minus i2 आजाएगा तो इसमिस a1 minus a2 b1 minus b2 रियल वाले में से real वाला subtract हो जाएगा इमेजनरी वाले में से imaginary वाला subtract को जाएगा तो subtraction भी आप कर सकते हैं लेकिन जब आपको दो complex number को multiply करना हो suppose a1 plus i2 b1 को आप multiply करो a2 plus i2 गे 2 से multiply क्यासे करेंगे? Distributive property लगाएगे पहले first वाले को पूरे से multiply इसमें ऐसे नहीं करना real को real से imaginary को विएखरेंगे ऐसे ही plus iota b1 को रखो फिर स्कूरे से multiply a2 plus iota b2 multiply कीजिए a1 a2 plus तो इसको इससे करेंगे iota भार आया a1 b2 ऐसे iota b1 a2 और लास्ट वाले से हो गया iota square b1 b2 तो यहां से मारे पास a1 a2, real real वाले को कठा कर लो तो आयोटा square कितना होगा है? minus 1 बताया था तो इसकी जगे आया है minus 1 तो यह term बन रही minus b1 b2 तो इसको आगे ले आओ क्योंकि इसमें imaginary path नहीं है इसमें imaginary path है तो यहां से iota common load a1 b2 plus b1 a2 तो जब भी multiplication का आएगा आपके फास आप distributed property से इस तरीके से अलग-अलग कर लेंगे फिर end में जाके real real वाले को कठे कर लेना imaginary imaginary वाले को कठे कर लेना ठीक है इस तरीके समेशा में multiplication करने है और division कैसे करने है दो complex number की division के लिए सपोज एक number is a1 plus iota b1 बूसरा a2 plus iota b2 division के लिए मुझे इसको standard form में लाना है complex number की form में a plus iota b की form में तो उसके लिए क्या करेंगे हमें नीचे से iota खतम करना है तो जब भी हमें नीचे से root या कुछ भी real number में खतम करना होगा था तो हम rationalization करते हैं तो इसमें भी हम realization करेंगे मतलब नीचे से iota खतम करेंगे तो इसके negative का लेना है आपने iota की देगा minus iota लेके उपर नीचे हम multiply करते हैं अन्यूमिनेटर में multiply और दिनॉमिनेटर में भी सेम number से multiply की है नीचे वाले में iota की जगे minus iota लेके अब क्या होगा ओपर वाला उपर सा multiply हो जाएगा a1 प्लस iota b1 की multiply a2 minus iota b2 के साथ नीचे वाला नीचे से multiply होगा a2 plus iota b2 a2 minus iota b अब इसमें क्या होगा देक उपर उपर वाले की multiply तो हम नीचे वाले में क्या है यह a2 है यह भी a2 है यह iota b2 है यह भी iota b2 है बस यहाँ पर बीच में plus आ रहा है यहाँ बीच में minus आ है तो यहाँ पर हम एक identity लगा सकते हैं x minus y x plus y is equal to x square minus y square यह हमने पढ़ा हो तो यहाँ पर यह मैंसे करेंगे यह x है यह y is suppose x1 x plus y x minus y बन जाएगा x square minus y का square minus iota b2 का square तो जो नीचे है नीचे जो टर्म चल रही आपकी a2 square minus इसको open करोगे iota square b2 square iota square होते minus 1 कटके minus minus plus हो जाएगा तो अब आप देख सकते हैं नीचे से iota खतम हो चुके उपर सिर्फ iota रहे है आप no problem रोनों के बाहे में अलग-अलग कर देना है real part अलग आजाएगा imaginary part अलग हो जाएगा ठीक है तो division करना भी इंदी अब multiplication divide कर सकते हैं वोड़ा सा ध्यान देना है आपको कि जो आप multiplication divide कर रहे हैं उसमें mistake ना हो calculation ध्यान से कर दो तो questions देखते हैं इसी पर बिस यह जादा नहीं करना इतना सब आपको यह पता होना चाहिए कि multiply divide करते कैसे हैं चीक है इसे भी इतना पता होना चाहिए इडिशन, सब्ट्रेक्शन, मुडिटिफ्लिकेशन और division इचाहिए चले एक question लेके चलते हैं फिर आगे देखेंगे तो देखो फर्स्ट question जो आपके इसके अंदर है आयोटा की powers निकान लिए यह आपने अभी देखा है इसमें एक question आयोटा की power minus 999 इसमें negative को positive बनाने के इसमें लिए reciprocal हो जाएगो कि minus 1 का मतलब क्या होता है inverse इसके अंदर आपको नीचे वाले को पहले अलग से solve कर लीजे नीचे वाले को अलग से solve कर लीजे तो नीचे वाले को 4 से divide जब हम करेंगे 999 को हमारा बन जाएगा 4 की multiply 249 plus 3 diviser multiply quotient plus remainder तब यह वाला तो आपका क्या हो ज जाना है और बन की कितनी भी फावर करें अलग-अलग होके आयोटा की क्यूब बचेगा बस चीक और आयोटा की क्यूब कितना होता है 1 by minus iota iota cube is minus iota अब हमें यहांपे क्या करना पड़ेगा क्योंकि नीचे iota आयोटा आया है standard form नहीं आई अभी तब complex number ही तो हमें इसको यहांपे नीचे से iota खतम करना पड़ेगा रियलाइजेशन करनी पड़ेगा तो कैसे करेंगे हमें उपड नीचे multiply करना पड़ेगा इसके negative से जैसे बताया था iota का sign change करके उपड नीचे multiply तो iota iota से multiply करेंगे 1 into iota उपर iota आयोटा आगया नीचे minus iota square आगया तो iota square होता कर देना आपका answer एक real number ही बज़ेगा ऐसे second question में आप iota की n को common ले सकते हैं सभी वे आयोटा की n क्या question है iota की power n plus iota की power n plus 1 plus iota की power n plus 2 plus iota की power n plus 3 यह कह रहा है कि 4 लगातार नमबर दो n को कोई भी number रखी आप even any integer even तो आप क्या देखेंगे यहापे कि iota 1 लो q plus iota 4 plus iota 5 plus iota 6 चार लगातार iota की powers को जब आप add करते हो तो यह कहरा answer हमेशा 0 आएगा तो कैसे आएगा देखो इन 4 से left hand side लेके चारो चारो में हम break कर सकते हैं a plus b वाला formula iota की n into iota की 1 iota की n into iota की 2 iota की n into iota की 3 इस तरीक से break किया चारो में iota की power n अलग हो चुका है इधर बचा सिर्फ 1 इधर बचा iota इधर बचा iota square और इधर बचा iota q यहां से 1 प्लस iota iota square होता माइनस 1 और iota q होता माइनस iota यह तो cancel हो गया 1 से 1 cancel अंदर 0 आ चुका है 0 into something 0 इस तरीके से जब भी आप 4 लगातार iota की power को add करेंगे तो answer हमेशा क्या आएगा 0 इन questions को आप solve कीजिए कहीं पर doubt आए पूस सकते हैं अब यह questions है इनको standard form में निकाना इस यहां पर divide करना है यहां पर उपर उपर वाले को multiply करो नीचे नीचे वाले को multiply करो फिर भी iota रह जाए तो realization करना यहां नीचे iota है तो इसका negative लेके आप realization कर सकते हैं फर्स्ट question आपको मैं करा रही हैं जादा difficult question exam में नहीं आते हैं तो आपको simple question से हो जरूर आने चाहिए सारे के सारे 4 प्लस 5 iota कैसे करेंगे इस question को? हमें standard formula नीचे से iota खतम करना है division है तो इसी का negative लेंगे iota वाले तो 4-5 iota 4-5 iota से उपर नीचे multiply 5 plus 4 iota को उपर वाले को उपर से multiply नीचे बन गया a plus b a minus b जैसे बताया था 4 की जगे यहां पर concert entity लगाए a minus b a plus b is equal to a square minus b 4 का square minus 5 iota का square यह a है यह b वाले को multiply करो पहले 5 से multiply होगा 4-5 iota फिर 4 iota से multiply होगा 4-5 iota minus minus plus होगे 25 चीगे तो अब यहां से यह वाला भी iota square minus 1 बनेगा minus minus हो जाएगा plus 20 20 होगा 40 20 और 20 कितना होगा 40 और minus 25 plus 16 iota imaginary part को solve करेंगे अगर हम iota common होगे minus 25 plus 16 minus 25 plus 16 पीचे वाला add करेंगे तो कितना आगे 41 चीगे तो यहां से real के by में अलग से कर तो 40 by 41 और imaginary से कितना है 15 में से 6 है 9 चीगे minus का 9 क्योंकि बड़े वाले का sign आएगा 25 का by में 41 into iota आयोटा भी है इसके साथ तो standard form आ चुकी है minus 9 by 41 iota यह b a plus iota b की form में निकल चुक है जहाब a की value 40 by 41 और b की value minus 9 by 41 इस तरीके से आप जो अगर division का question आता है तो वह भी कर सकते है multiplication का आता है तो ओपर multiply नीचे नीचे multiply कर सकते तो इन questions को आप try करना ठीक है अगर कहीं पर कोई doubt आता है तो पूछी ज्यादा difficult question करने की need नहीं है ठीक है आता है तो आपके तीन चार टॉपिक अभी रहते हैं जिनको हम नेक्स लेक्चर में कवर करें okay Thank you so much झाल झाल